मॉर्निंग प्यारे बच्चों। नन्हे मुन्ने बच्चे आज मात्राओं के ज्ञान के अंतर्गत छोटे ऊ की मात्रा का ज्ञान प्राप्त करेंगे। छोटा ऊ से होता है उल्लू और छोटे ऊ की मात्रा लगती है कुछ इस तरह। ध्यान से देखिए और ये लगती है अक्षर के नीचे, जैसे पहले लिखा का और फिर उसके नीचे लगाई छोटे ऊ की मात्रा कुछ इस तरीके से, और इसको बोलते हैं कु। का में छोटे ऊ की मात्रा लगी और पढ़ा जाएगा इसको कु। तो आज आते हैं मात्राओं से संबंधित गतिविधि पर। छोटे ऊ की मात्रा वाले शब्द। चित्र देखेंगे और अक्षरों को जोड़कर मात्रा के साथ एक सार्थक शब्द का निर्माण करेंगे। तो जो पहला चित्र है वो है एक पुल का। चित्र को ध्यान से देखिए, ये चित्र एक पुल का चित्र है। अब आते हैं अक्षरों पे। क्या लिखा है? सबसे पहले लिखा है पा। तो सबसे पहले इस बॉक्स में पा लिखेंगे। फिर है छोटे ऊ की मात्रा। पा के नीचे छोटे ऊ की मात्रा कुछ इस तरह से लगाएंगे। उसके बाद है ला, और ये हो गया ला। ऊपर एक रेखा खींच देंगे। जरा ध्यान से मेरी बात सुनिए और इसको पढ़ने का प्रयास करिए। एक बार फिर से लिखते हैं। पा, पा में छोटे ऊ की मात्रा और ला। इसको पढ़ेंगे पुल। अब दूसरा शब्द देखेंगे। दूसरे चित्र में है एक पशु और यहाँ लिखा है पा। तो सबसे पहले पा लिखेंगे, फिर श लिखेंगे और शा में छोटे ऊ की मात्रा लगाएंगे कुछ ऐसे, और इसको पढ़ेंगे पशु। पशु यानी जानवर। तीसरे चित्र में एक साबुन बना है, चौथे चित्र में एक कछुआ बना है और फिर एक गुलाब। इन सभी शब्दों को जोड़ करके यहाँ पर दिए गए बॉक्स में लिखेंगे। अब दूसरी गतिविधि की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी गति गतिविधि में है पढ़ो और समझो।
तो इन दिए गए छोटे ऊ की मात्रा के शब्दों को पढ़ना है और इन्हें बार बार पढ़ करके समझना भी है। तो देखते हैं पहला शब्द क्या है। पहला है सुख, फिर है दुख, फिर है मुख मुख। इसके बाद गुण, गुड़, युग। इसके बाद बुन, सुन, धुन। इसके बाद कुल, गुल, खुल। इसको बार बार इस वीडियो को रोक करके देखेंगे आप कि हमने इसका उच्चारण किस तरह किया है और बार बार इसका उच्चारण करेंगे। इससे आपकी शब्दों पर पकड़ बढ़ेगी। इस पूरे अभ्यास को करेंगे और इन शब्दों को बार बार लिखने का प्रयास भी करेंगे। तो बच्चों, मिलते हैं एक दूसरी गतिविधि के साथ। तब तक धन्यवाद।